नमस्कार दोस्तों मेरा नामे रभी और आप देख रहे हैं टॉप गुरूस क्या आप भी अपना कोई प्रोड़क्ट इंस्टाग्राम पे सेल करना चाहते हैं अगर सेल करना चाहते हैं तो यह वीडियो दोस्तों आपके लिए स्पेशल है इसको अंतक देखिए और सीख इसleistय कुरे हैं बस हमें क्या करना है अपने प्रोड़क्ट को सही तरीकी से सेल'll कर सकते हैं हम अपनी ङन्तक देखिएं अगर आप सच में अपने प्रोड़क्ट को छाते हैं इंस्तागराम पर तो तो आज की वीडियो में हम सीखने जा रहे चलते हैं मारी कम्पिटर स्क्रीन पर और सीखते हैं तो इंस्टाग्राम का जो एड होता है वो फेजबुक के ही के एड मेनेजर एककाउन्ट या बिजनेस मेनेजर इकाउंट से बनाया जाता है तो आपको सबसे पहले Facebook के अपने account में login करना है और उसके बाद Ad Manager या Business Manager account में login करना है अगर आपने आज तक अपने Ad Manager और Business Manager account नहीं बनाया तो इसके ओपर आप हमारे टुटोरियल में से वीडियो देख सकते हैं और अपना account फटाफट create कर सकते हैं तो यहाँ पर account create करने के बाद जब आप login करोगे तो इस तरीके से एक dashboard आता है तो उस dashboard में आप यहाँ पर click करेंगे create पर जैसे हमने create पर click करा तो हमारे पास यह वाले screen आएगी create पर click करने के बाद create Ad पर तो यहाँ पर बहुत सारे हमारे पास campaigns बनाने के options है according to objective तो हमें क्योंकि शॉपिंग एड बनाना है और हमारी वेबसेट पर आगे लोग शॉपिंग करें तो हम ट्रेफिक केम्पेंड पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहां पर हम पुट करेंगे केम्पेंड का नाम डालेंगे तो क्योंकि हमें हमिशना नाम याद रहे और कैम्पेंड याद रहे इस वरह से नाम डालना जरूरी होता है कॉन्टीणु करेंगे कॉन्टीणु करने के बाद दोस्तों हमारा पहला स्टेप शुरू हो जाता है कैम्पेंड क्रिएट करने का तो जिसमें कि पहले जो आप traffic देख रहे हो इसमें website, app या messenger कहा traffic लेके जाना है तो में website भी लेके जाना है यही select रहने देंगे उसके बाद यहां हमें कुछ टच नहीं करना है audience के अंदर create new audience और use the saved audience का होता है जो पहले हमने campaigns बनाए थे उसमें जो हमने बहुत महनस से audience create करी थी उसको हमने template के तौर पर save कर रखा है कि हम उस audience को use करना चाहें तो कर सकते हैं अगर मैं आपको नई audience बना के और save करके दिखाऊंगो कैसे होता है तो यहां भी नीचे चलते हैं यहां पर location इंडिया selected आप किसी भी country को कर सकते हैं जहां पर भी आप हैं तो उस country को सेलेक्ट करने के बाद अगर आपको स्पैसिफिकली वह एरिया सेलेक्ट करना है डैली या कोई पट्वर स्टेट या वो वह भी आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं सर्च करके उसके बाद आपको एज सेलेक्ट करना होगा तो एज हमारा जनरली 16 स से से स्टेट करेंगे 15 साल का को म tang sadme से मैक्सिमम इन दोनों की वांट यहां रहने रहने देंगे लैंग्वें हम कुछ भी pref ने करेंगे और हमारा add optimize होगा, तो किस तरीके से कर सकते हैं इसको भी मैं आपको एक dummy दिखारों करके, बड़ आपको इस पर सबस्यादर टाइम और मेहनत करनी है, क्योंकि एक एक audience कौन ले सकता है, क्या ले सकता है, किस लिए लेगा, सब कुछ सोच हमज़के करना है, आपको select, तो demographics पर हमाएं, demographics पर ने education select कर लिया, education level पर मैं आया, तो मैंने high school के बच्चे select कर लिये, ठीक है, मैंने यहाँ पर आप और देख सकते हैं, some universities, some university के बच्चे select कर लिये, क्यों, क्योंकि जनरली ये बच्चे sports watches बगारा पसंद करते हैं, पहनते हैं, फिर मैं आया, demographics पर इंट्रस्ट में मैंने select कर लिया, fitness for example, क्यों fitness related लोग sports watch या, आपका smart watches बहुत पहनते हैं, क्योंकि उसके बाद मैं, मैंने यहाँ पर select करा, behavior, तो behavior अब जिसे किसी की anniversary आ रही है, यहाँ पर option होता है, कि 61 days से लेके 90 days तक जिरकी भी anniversary आने वाली हैं, उनके को भी मैंने select कर लिया, इससे क्या होता है, जनरी लोग इसे लोग देते हैं, और watches एक बहुत अच्छा इटंग होता है, यह economical भी है, quality भी है, तो इस पर आपसे लोग खरीच सकते हैं, तो मैंने यह आपको dummy करके दिखाए किस तरी किसे से आप audience create करोगे, ऐसे ही आपको audience create करनी है, audience create करने के बाद जब इतनी महनत आप कर लोगे audience create करने के तो आपको यह template save करना है, तो इस template का हम नाम ज़े देते हैं, कि आगे से अगर मेरे को Instagram यह shopping ad के लिए कोई audience चाहिए, तो क्योंकि आपने और हमने इतनी महनत से audience बनाई है, तो यह जो audience है, यह क्या करते हैं save रहे और हम इसका use future में कर सके हैं, ठीक है दोस्तों, और इसके बाद सबसे important एक चीज आती है, वह आती है यह area जहाँ पर हम अपनी placement, कहाँ add दिखेगा, ठीक है, उस area को अगर Facebook और Instagram दोनों होता है, तो हम automatic धहने दे सकते हैं, यहाँ पर नहीं हो सकता, हम edit placement पर जाएंगे, edit placement पर जाने के बाद, यहाँ पर हम Facebook को deselect कर देंगे, इससे Facebook पर हमें नहीं दिखाना है, ठीक है, हम audience network को भी deselect कर देंगे, क्योंकि इसको payment नहीं दिखाना है, और messenger पर भी नहीं दिखाना है, ठीक है, तो उसको deselect करेंगे, तो अब आप देख सकते हैं, Instagram में यहाँ पर show कर रहा है, feedback stories में दिखेगा, जिसकी कितनी जादा reach, potential reach है, per day इसकी कितने reach है, रिजल्ट हैं, और इनके link clicks कितने जादा है, तो यह एपरोक्स estimated आपको एक जानकारी देता है, तो इसके बाद हम नीचे आएंगे, क्योंकि हमने सब चीजे कर ली, अब वो हमारी website पर चला जाए और shopping कर लें, तो इसकी link click add, daily का budget 800 रखो, 500 रखो, 200 रखो, 2000 रखो, it depends कि आपका क्या objective है, आपको कितनी sales चाहिए, उसके हिसाब से आपको रखना है, daily का budget, यहाँ पर run my ads at ads का मतलब है, today कि जैसे यह approved हो, मेरा ad वैसी वो चलना शुरू हो जाए, त कि इस date को शुरू हो, और इस date को खतम हो, तो आपको यह select करना है, but हम अभी उपर all up refer करेंगे, नीचे आएंगे, यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बताया था, हम impressions नहीं, link clicks पर करना है, तो यहाँ पर link clicks का हम जो charges क्या करते हैं, उस हिसाब से हमारे होंगे, और अब यहाँ प करते है, standard का मतलब होता है, जो भी पैसा, budget हम लगा रहे हों, पूरे दिन में equally distribute हो, और सही से हमारा add चले, ठीक है, तो अब हम continue करेंगे, जैसे हम आगे आते हैं, तो यह हमारा add creation का page आ जाता है, जहाँ पर आकर हम finally अपना add create करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर हमें अपना Instagram का page select करना है, वो हमने select कर लिया, अब यह हमें तीन option पूछते है, ख्राउजल add, single image और वीडियो add, यह collection add, तो शॉपिंग्स add जो Instagram पर चलते हैं, जनरली उसमें आपने ख्राउजल देखा होगा, लोग एक के बाद दूसरी दूसरी तो साथ आठ वीडियो तक line से डाल सकत तो इससे sales boost होती है, और आपका, क्या कहते है, मैक्स, बहुत सारी क्या कहते हैं, इसमें आपके पास option होते हैं, images, descriptions वगारा, पुट करने का, अब हम नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद, अब हम crowd alert बनाएंगे कैसे, ठीक है, दोस्तों यह Instagram का एक preview है कि किस तरी किसे हमार दिखेगा, ठीक है, सबसे पहले text डालेंगे, हमने ऐसे dummy text बना के रखा हुआ है, तो यह हम copy करेंगे और paste करेंगे, और दोस्तों आपको अपने text, description, add के creative, images, हर चीज आपको बहुत अच्छे से design करनी है, बनानी है, जिससे कि आपको लोगों के, जब लोग देखें, तो उ ठीक है, अब यहाँ पर आपको, तो यह सई है कि जो भी आप क्योंकि हाँ पर कई सारे crowdsal चलाओगे, तो जो भी सबसे अच्छा perform कर रहोगा, डिजाइन या जो उसमें कुछ content या कुछ offer ऐसे अच्छा होगा, कि बना उस particular पर जा रहा है, तो उस पर भी वो कर सकता है, तो यह सब चीजें ऐसी रहेंगे, अब इसके अंदर है, तो इसको आप पहले मैं आपको पहली एक image करके दिखाता हूँ, इसको हम हटा देंगे, और यहाँ पर हम पहली image आपको select करके दिखाते हैं, कैसे आप add बनाएंगे पहला, तो पहली image में हमने अपना एक design select करा, अगर आपका इसमें नहीं है, क्योंकि आपने पहले add ने चला है, तो upload image में जाके आप अपने folder में से upload कर सकते हैं, continue करेंगे, continue करने के बाद, आप यहाँ पर जो देख रहे हैं, जो भी sizes, या description, parameter, या protocol, facebook ने बताई हैं, उसी के हिसाब से add design करवाएंगे, और content develop करेंगे, जिससे आपका best optimize हो add और सबसे अच्छा perform करें, ठीक है, तो आप यहाँ पर headline डालेंगे, तो headline बड़ी attractive होनी चीए, हमने डमी बनाए हुआ है, बट आपकी short में और बहुत informative और अच्छी attractive headline होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों तो यह आप देख सकते हैं, जो हमने text डाला, और headline यह सब दीखे, नीच से आगे और इस तरीके से हमारा ads होगा, ठीक है तो यह सब अभी optional है, यहाँ पर हमारा URL यहाँ डाली रखा पहले से, क्योंकि पहले भी add बनायते हैं, तो अपने आप आ रहा है, ठीक है, तो call to action, यहाँ पर call to action, कई हो सकते हैं, like quote, learn, download, depend कि वो क्या, किस purpose से यहाँ पर नीच आएंगे दोस्तों, यहाँ पर नीच आने के बाद, यह जो आप देख रहे हैं, एक बारी, हम जड़ा आपको, sorry, हमें एक add और करके दिखाएंगे, क्योंकि minimum 2 और maximum 7-8 तक आप अपने add बना सकते हैं, अबर minimum 2 तो चाहिए क्राउजल के लिए, image select करेंगे, दूसरी image select करेंगे, ठीक है, इसको upload करेंगे, और यह करने के बाद, यहाँ से आप हम जाएंगे, यह हमने एक और dummy text बना रखा है, copy करा, और copy करने के बाद, हमने paste कर दिया, पेस्ट किया, तो यह हो गया, तो description optional है, ठीक है, नीचे आएंगे दोस्तों, अब यहाँ पर हम, जो url है, वो हम put कर देंगे, यह हमने url put किया, ठीक है, तो आप देखिए, more or less हमारे add shape लेना शू कर दिया है, और इस तरीके से हमारा add दिखेगा, देखिए, ऐसे multiple 6-7-8 images, description वेगरा, आप दलवा सकते हो, ठीक है, अब यहाँ पर हम, नीचे आएंगे, action भी हमने शरक कर लिया है, अब यहाँ पर आ गया, facebook pixel का, तो अब अपनी website में facebook pixel जरूर update करें, जिससे कि आप facebook के दूरू चलने वारे चाहिए, इस्टा के add हो, चाहिए facebook के हमको सही से track कर सकें, और अपने data को analyze करके, अपने ads इसको और पहतर चलाएं, और खूब business generate करें आप इस चीज़ से, ठीक है, तो इसका video भी हमने अपने tutorial में दे रखा है, हमारे tutorial से जा कि आप pixel install करना सीख सकते हो, नीचे आएंगे, इस ad को हमने बना लिया है, इसको confirm करेंगे, और देखें दोस्तों, confirm करते ही, हमारा dashboard Instagram पे जबर्जस sales generate कर सकते हो, आप बस इस वीडियो को अच्छे से बनाना सीखिए, और इसकी practice की लिए, जिससे कि आप भी अपने business को एक नई उचाई और height दे सको, तो दोस्तों, देखिए, हमारा ये जो ad है, ये देखो in review है, जैसे ही active हो जाएगा, approved हो जाएगा, यहाँ Instagram पर ये चलना शुरू हो जाएगा Instagram के ओपर, ठीक है, और इसको अभी हम अगर inactive कर देंगे, क्योंकि ये हमारा dummy एक था, जो हमने आपको, ये campaign बनाया, तो ये campaign बहुत अच्छे समझ में आया होगा, आप जरूर ट्राय करेंगे, और sale बढ़ाएंगे Instagram पे, तो दोस्तों, बताइए, कि दोस्तों, आपको वीडियो समझ में कितनी आई है, अगर पसंद आई, तो प्लीज लाइक करें, अगर आपी प्रॉब्लम है, तो प्लीज कमेंट शेक्शन में लिखें, और दोस्तों, शेर जरूर करें, तो आपने प्रोड़कों कैस सेल करना Instagram पे, तो आसानी से दोस्तों कर सकें, दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलूँगा आपसे कुछ नहीं इंटो इंपॉर्टेंट टॉपिक से साथ, अब तक के लिए जोड़ रही है, हमारे शाथ, हमारे शुचल वीडिया पे इसको करिए फॉलो, थैंकियो फर वाचिक, कुछ.